तो सबसे पहले मटर पनीर का ग्रेवी तैयार करना पड़ेगा तो इसलिए मैं ले रही हूँ एक पैन में एक टेबलस्पून तेल। जैसे तेल गर्म होगा तो इसमें हम डालेंगे सात आठ बारीक कटा हुआ लहसुन और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ एक इंच बारीक कटा हुआ अदरक। इसे हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसके साथ हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज। इसे भी अच्छे से भून लेंगे जब तक प्याज में थोड़ा सा कलर ना आ जाए। जब प्याज में थोड़ा सा कलर आ जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे दो तीन कटा हुआ हरी मिर्ची और इसी के साथ दो तीन कटा हुआ टमाटर। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए और इसके साथ हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच नमक ताकि जल्दी से पक जाए। अभी हम इसे कवर कर देंगे और कवर करके कुक करेंगे सात से आठ मिनट तक ताकि टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और लो फ्लेम पर करेंगे। और इसमें मैं पानी नहीं डाल रही हूँ। सात आठ मिनट बाद हम देखेंगे कि टमाटर थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। टमाटर को हम पूरी तरह से गलाएँगे नहीं, जस्ट थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा करके पीस लेंगे। अभी हम थोड़ा सा पनीर को फ्राई करेंगे तो इसलिए मैंने एक पैन में एक टेबलस्पून तेल ले रही हूँ। जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे ऐसे क्यूब करा हुआ पनीर। मैंने ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है और इसे हम शैलो फ्राई करेंगे और पनीर को चारों तरफ़ से लाइट ब्राउन करके फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट लगेगा फ्राई होने में। ये हमारा पनीर फ्राई हो गया है, अभी हम इसे निकाल लेते हैं। बहुत ज़्यादा फ्राई मत कीजिएगा, बस हल्का सा ही फ्राई कीजिएगा। उसी पैन में ही मैं डालूँगी एक टेबल स्पून तेल और इसमें मैं डालूँगी एक छोटी चम्मच जीरा। जैसे जीरा थोड़ा सा चटकने लगेगा तो इसमें मैं डालूँगी एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक बड़ी चम्मच धनिया पाउडर। इसे थोड़ा सा चला लीजिए और फ्लेम को लो रखिएगा, नहीं तो मसाले जल सकता है। और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और इसके साथ हम डाल देंगे टमाटर का प्यूरे। इसे हम मीडियम फ्लेम पर 10 से 12 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे, मतलब तब तक भूनेंगे जब तक इसके साइड से तेल सेपरेट नहीं हो जाती। 10-12 मिनट बाद हम देखेंगे कि ग्रेवी भी थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है और इसके साइड से भी तेल सेपरेट हो गया और इसका कलर जो है थोड़ा सा डार्क हो गया है। तब हम इसमें डाल देंगे एक कप पानी। इसे थोड़ा सा चला लीजिएगा। जब इसमें थोड़ा सा उबाल आ जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे एक कप मटर। मैंने यहाँ पर फ्रोज़न मटर लिया है और उसी के साथ ही मैं डालूँगी फ्राई करा हुआ पनीर। अगर आप एकदम फ्रेश मटर ले रहे हैं तो मटर को पहले पका लीजिए एक दो मिनट, फिर उसके बाद पनीर डालिएगा।
और इसी के साथ हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। ध्यान रखिएगा कि पहले भी हमने नमक डाला था। और अभी हम इसे कवर करेंगे और कवर करके सात से आठ मिनट तक हम कुक करेंगे। अभी सात आठ मिनट हो गया, अभी हम इसे थोड़ा सा चेक करते मैं बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाला नहीं बनाऊँगी तो इसलिए मैंने सात आठ मिनट पका लिया। अगर आप थोड़ा सा ग्रेवी वाला चाहते हैं तो आप दो से तीन मिनट भी पका सकते हैं। अभी इसमें जाएगा एक टीस्पून गरम मसाला। इसे थोड़ा सा चला लीजिए। और इसके साथ हम डाल रहे हैं कटा हुआ हरा धनिया। इसे थोड़ा सा चला लीजिएगा और एक दो मिनट और कुक कर लेंगे। लीजिए, हमारा बन गया मटर पनीर। बहुत ही बढ़िया कलर आया है। बहुत इजी है, बहुत ही सिंपल है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आप इसे रोटी, चावल, नान किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया से गार्निशिंग कर देते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.